Ram Ram, जय हिंद। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हम चना खाएं तो कितना खाएं और कैसे खाएं कि हमें ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो चना खाने से। कुछ लोगों को ब्लोटिंग हो जाती है या अदर प्रॉब्लम्स आ जाती है, तो हम चना किस तरीके से कंज्यूम करें। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले वही ड्रिल है अपनी, जो लोग देख चुके हैं इस ड्रिल को इग्नोर मार सकते हैं, ठीक है, बोर करेगी ये बात, हमें पता है। बारह सौ रुपये का पेमेंट आपको करना है for personal training, weight gainer जो होममेड होता है, फैट बर्नर होममेड होता है, या फिर stamina बूस्टर होममेड होता है। इन सब चीज़ों को लेने के लिए या फिर पर्सनल ट्रेनिंग लेने के लिए, जिम के लिए, running के लिए, कुछ भी करना हो उसके लिए आ, नंबर जो आ रहा है इस पर बारह सौ रुपये का पेमेंट सबसे सस्ता है, सबसे रीजनेबल प्राइस है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। बस आपको इतना पेमेंट करना है, इस पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस नंबर पे भेजना है एंड गुड टू गो। चलो अब बात करते हैं हम लोग चने के बारे में। देखो हम आज अपनी एक बात बताते हैं तुम लोगों को। सबसे पहले देखो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग तुम्हारे साथ, हम लोग नहीं मतलब हम हम तुम्हारे साथ एक ऐसा बॉन्ड बनाना चाहते हैं जहां पे हम अपनी चीज़ें समझाएं नहीं, हम डिस्कस करें, समझ रहे हो, हम कोई ज्ञान ना बांटें, हम लोग डिस्कस करें बस, ठीक है। तो हम अपनी चीज़ें बताते हैं, उस पर रिसर्च लगाते हैं, उस पर कहीं से कोई रिपोर्ट आती है वो लगाते हैं और फिर देखते हैं कि क्या चीज़ें सही होती हैं वो डिलीवर करते हैं हम। इसीलिए हमने हमेशा कहा है कि हम प्रैक्टिकल चीज़ों पर भरोसा करते हैं, इमेजिनरी पे हम बात करते ही नहीं है, ठीक है। तो हम बात करेंगे चने के ऊपर। अभी से जब बहुत पहले हम वीडियो बनाते थे तब हमें इतना हमने पढ़ाई नहीं की थी इन सब चीज़ों के बारे में। जैसे जैसे अब हम पढ़ रहे हैं कुछ कुछ चीज़ें हमें पता चल रही, तो हम चाहते हैं तुम लोग समझ लो। हम इसीलिए कितना सिंपल कर देते हैं कि बोर्ड पे लिख दिया भैया ऐसे ऐसे चीज़ें फॉलो कर लेना। हम कोई भी एडिटिंग, कोई भी ऐसा एनिमेशन कुछ नहीं डालते हैं क्योंकि हमें आता भी नहीं पहली बात तो। खैर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं चने के बारे में। सबसे पहली चीज़ चने के बारे में, सबसे पहली चीज़ ये है कि इसको कभी भी डेली कंज्यूम मत करो, डेली कंज्यूम मत करो। अब इसका मतलब क्या है, देखो चना डाइजेशन के लिए one of the best food है, ये सबको पता है। क्यों? क्योंकि चने में है फाइबर, ठीक है, चने में क्या है फाइबर, और फाइबर हमारे डाइजेशन को इंप्रूव करने के लिए बहुत जरूरी है, जितना भी शरीर का अंदर का मलबा है वो निकालने के लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। लेकिन जब ज्यादा फाइबर आपकी बॉडी में हो जाता है वो भी आपके लिए हार्मफुल हो सकता है। तो सबसे पहली चीज ये है कि चने अगर खा भी रहे हो, कोशिश ये करो कि इसको डेली बेसिस पे कंज्यूम मत करो, ये हार्मफुल हो सकता है अपने लिए। पहली चीज समझ में आ गई, ठीक है। ऑल्टरनेट यूज कर लो, हफ्ते में चार दिन खा लो। दूसरी चीज ये है कि अगर पेट में जरा सी भी प्रॉब्लम है, समझ रहे हो, जरा सी प्रॉब्लम का मतलब क्या है कि पेट फूल जाता है, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम है, एसिडिटी रहती है, कॉन्स्टिपेशन रहता है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, कभी भी स्प्राउट्स को बिना बॉयल, स्प्राउट्स तो नहीं कहेंगे, खैर सॉरी, चने को हमेशा बॉयल करके ही खाना है, हमेशा बॉयल करके खाना है। अब समझो, देखो क्या होता है कि जब हम स्प्राउट बनाते हैं तो स्प्राउट में क्या होता है, पानी तो सोक कर लेता है लेकिन उसकी हार्डनेस अभी गई नहीं होती है। आपने देखा बहुत चबाना पड़ता है उसको। तो अगर आपका डाइजेशन इतना अच्छा नहीं है, आपको आईबीएस की प्रॉब्लम है, या फिर हम ये कहें कि ये जो ब्लोटिंग की प्रॉब्लम है, एसिडिटी है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, तो चने जो हैं वो बॉयल करके ही खाओ ताकि वो और सॉफ्ट हो जाए, तो हमें ज़्यादा डाइजेशन में हमें प्रॉब्लम ना आए। और चने की क्वांटिटी को कम रखो, हमेशा ध्यान रखो जब भी बॉयल करके खा रहे हो। फिर भी दो चीजें हो गई, ठीक है। तीसरा, स्पोर्ट्स या कोई भी एक्टिविटी के तुरंत बाद मत खाओ। अब इसके पीछे भी लॉजिक हम समझाते हैं तुरंत बाद। देखो चना सत्तू बात अलग हो गई, हम यहाँ पे सिर्फ चने की बात कर रहे हैं। तो अगर आपको वर्कआउट के बाद खाना है तो आप पीना है चना सत्तू पी सकते हो, वो टोटली ओके है, टोटली फाइन है, उसमें हमें कोई आपत्ति नहीं है और कोई दिक्कत नहीं है उसमें। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अगर आप कोई भी स्पोर्ट्स या कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो उसके तुरंत बाद अगर खाना पड़ रहा है तो चने मत खाओ, सत्तू पी लो कोई दिक्कत नहीं, चने मत खाओ। उसके पीछे रीजन क्या है? उसके पीछे भी रीजन यही है। उसके पीछे रीजन ये है कि जब भी आप इसके बाद खाओगे तो आपको हमेशा देखो क्या होता है कि जब आप वर्कआउट करके आए हो आपको कोई भी एक ऐसी चीज चाहिए जो बॉडी में तुरंत एक्ट करे। जैसे कि हम खाते हैं सिंपल कार्ब्स। सिंपल कार्ब्स का मतलब क्या होता है, जैसे कि चावल, जैसे कि protein शेक्स, मतलब जो वे protein हम लोग पीते हैं वो बॉडी में डाइजेस्ट होने में बहुत टाइम नहीं लगाते हैं। अगर वे protein आपका अच्छे ब्रांड का है डाइजेस्टिव एंजाइम के साथ तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा उनको डाइजेस्ट करने में। लेकिन चने जब खाते हो तो इनको डाइजेस्ट करने के लिए भैया चाहिए समय, तो वो चीज़ें अपने पास अवेलेबल है नहीं, ठीक है। तो तीसरी चीज़ ये हो गई। चौथी चीज़, जरूरी नहीं है कि चने खाओ। अब देखो क्या होता है कि हम पहले हमेशा कहते थे चना गुड़, चने गुड़ फायदेमंद है, बहुत बेनिफिट है, लेकिन अगर हम ये कहें कि तुम्हें चने की जगह अगर चना नहीं पच रहा है कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दो, बहुत बड़ी तोप नहीं है चना। समझो मेरी बात को, थोड़ा समझने की कोशिश करना। चने के बेनिफिट बहुत सारे हैं, हम भी खा रहे थे बहुत सालों से, अभी कुछ दिन से हमने भी बंद कर दिया है। हम ये कह रहे हैं कि चना है बहुत बेनिफिशियल, लेकिन अगर नहीं पचा पा रहे हो या डेली बेसिस पे प्रॉब्लम हो रही है तो स्किप कर दो उसको, स्किप कर दो उसको, कोई दिक्कत नहीं है। चने में ऐसे बहुत हैवी न्यूट्रिएंट्स नहीं है जो किसी और डाइट से ना मिल पाए, तो अगर तुम बिल्कुल इग्नोर करना चाहते हो कर दो, उसमें कोई बड़ा इशू है नहीं, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये हो गई हमारे पास चार बातें। पांचवी बात, कभी भी किसी भी स्पोर्ट्स के पहले चना नहीं खाना चाहिए। कोई भी तरीके का स्पोर्ट्स हो, कोई भी तरीके की फिजिकल एक्टिविटी हो। अगर तुम्हें लग रहा हो कि हम जिम जा रहे हैं, जिम में थोड़ी सी, ठीक है, आ, हम जिम जा रहे हैं, जिम में थोड़ी सी एनर्जी के लिए हम चना खा लें, मत खाओ, क्योंकि जो एनर्जी तुम्हें वर्कआउट में लगानी है वो वर्कआउट वर्कआउट में ना लग के वो लगेगी डाइजेशन प्रक्रिया में, तुम्हारे खाने को पचाने में उसको मेहनत करनी पड़ जाएगी, तो इतनी मेहनत उससे मत कराओ। तो कोशिश ये करो कि स्पोर्ट्स जो भी एक्टिविटी कर रहे हो उसके पहले चने कंज्यूम मत करो, बॉडी के लिए सही नहीं है। बस इतनी चीज़ें थी बताने लायक। बाकी अगर आप भुना हुआ चना खाना चाहते हो वो बहुत बेस्ट रहेगा, और उबला हुआ अगर छोला खाना चाहते हो जो चने का बनता है वो भी खा सकते हो। बेसिक जो चीज़ें थी, जो प्रॉब्लम हम सोच रहे थे कि तुम्हें आ रही होंगी, वो उनके सोल्यूशन ये लिख दिए हैं। बस आज के वीडियो में यही है, यहीं तक खत्म करेंगे और कल फिर मिलेंगे इसी ऐसे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद, भारत माता की जय।